नमस्कार दोस्तों, Ayurvedic Samadhan Mau में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज फिर हम धरती के अनमोल खजाने से एक ऐसी औषधि की जानकारी लाए हैं जो कि हमारे जीवन को रोगमुक्त और खुशहाल बनाती है। तो दोस्तों, आज हम इस औषधि के गुणों के बारे में जानेंगे कि ये हमारे लिए कितना लाभकारी और फ़ायदेमंद होती है। दोस्तों, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इस औषधि को। ये औषधि है दोस्तों, हमारे यहाँ दोस्तों इसे अगिया नाम से जाना जाता है। आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। इस औषधि का दोस्तों प्रयोग दाद में, दिनाय में किया जाता है और एक्जिमा जैसी बीमारी में किया जाता है। दोस्तों, इन दोनों बीमारियों को ये जड़ से समाप्त कर देती है औषधि। तो दोस्तों, आज हम इसके प्रयोग के बारे में जानेंगे। इससे पहले दोस्तों हम आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे कि ये वीडियो अंत तक देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, हम इस औषधि के प्रयोग के बारे में जानते हैं। इसका प्रयोग कैसे करना है दोस्तों। दोस्तों, आपको दाद है, बहुत पुरानी है, बहुत दवा करके आप परेशान हो चुके हैं और ठीक नहीं हो रही है, तो इस औषधि का प्रयोग आप कर सकते हैं दोस्तों। इसे अगिया नाम दोस्तों इसलिए दिया गया है और अगिया नाम से जाना जाता है कि इस औषधि को जब आप दांत पे रखेंगे तो आपको आग की तरह जलन होगी। और दोस्तों, मात्र दो से तीन मिनट ही रखना है और आपकी दांत जड़ से समाप्त हो जाएगी। तो दोस्तों, इस औषधि के इन पत्तियों का प्रयोग करना है। दोस्तों, इस पत्तियों को तोड़ लेना है और मात्र पाँच सात पत्ती को तोड़ लें, जितनी आपकी बड़ी दिनाय है उतनी औषधि की पत्तियां ले लें और इसे पीस लें। पीस करके दोस्तों उस दिनाय को, उस दांत को खुजला दें, खुजला करके उस पर लेप कर दें। मात्र दो से तीन मिनट में दोस्तों आप उसे हटा दें, जितना बर्दाश्त कर सकते हैं, क्योंकि जलन होगी इस औषधि को लगाने के बाद। और दोस्तों, आपका मात्र एक ही खुराक में जड़ से समाप्त हो जाएगी दिनाय, दाद समाप्त हो जाएगी दोस्तों। दोबारा आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्तों, एक्जिमा में भी आप इस औषधि का प्रयोग कर सकते हैं। एक्जिमा दोस्तों जहाँ पर भी है, एक्जिमा बहुत बुरा लगता है देखने में। उसको दोस्तों उसको खुजला करके इन पत्तियों का प्रयोग करें। उस पर दोस्तों उसका लेप लगाएं। लेप लगाने के बाद छोड़ दें दोस्तों, जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं उतना उस पर रखें दोस्तों। जब बर्दाश्त से बाहर हो जाए तो हटा दें। दोस्तों, आप देखेंगे कि दो से तीन खुराक में ही आपका पुराना से पुराना एक्जिमा जड़ से समाप्त हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों, ये रही आज की जानकारी। जानकारी कैसी लगी है? अच्छी लगी है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें ताकि आपके दोस्तों को भी इसका लाभ मिल सके। धन्यवाद।